तो आज हम लोग बनाने वाले हैं chicken schezwan roll. एकदम सिंपल तरीके से बनाएंगे ताकि आप अपने घरों में इजीली इसे बना पाएँ। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो मैं हर रोज़ रेसिपीज़ अपलोड करूं मैं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए बनाते हैं chicken schezwan roll.
तो सबसे पहले हम जो रोल का जो पराठा होता है उसकी प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो मैंने एक बाउल लिया है, बाउल में मैंने 300 ग्राम मैदा ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही, जो कि क्वांटिटी में तीन बड़े चम्मच हैं और ये ज़्यादा खट्टी नहीं है, नॉर्मल सी दही है। एक टेबलस्पून के जितना हम इसमें ऑयल ऐड कर देंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें डाल देंगे नमक, आधा चम्मच डाल देंगे पिसी हुई चीनी और थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी ऐड करेंगे और इसका आटा गूंदना है आपको। अब आटा कैसा गूंदना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको अभी बताता हूँ। ये थोड़ा ना एकदम चिपचिपा सा आटा होगा, आपके हाथों में ये चिपकेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका आटा ख़राब हो गया। देखिए मेरे हाथ में भी चिपक रहा है ना। तो अब आपको क्या करना है कि ज़्यादा चिपके तो आप थोड़ा सा हाथ को वॉश कर लीजिएगा पहले। जब ऐसे हो जाए तो वॉश कर लीजिएगा। देखिए हाथ वॉश हो गया। फिर अपने हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा। ऑयल लगाने के बाद इसको थोड़ा सा आपको ऐसे देखिए कितना ज़्यादा लचीला है, अब हाथों में आपके कम चिपकेगा ये। तो मैंने आटा गूंद लिया है, इसको हम बाउल में रख देंगे और बाउल में रखने के बाद आपको इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल और लगा देना है और ढक के कम से कम आपको बीस से पच्चीस मिनट छोड़ दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा छोड़ना चाहते हैं तो आप एक से दो घंटे इसे रेस्ट दे सकते हैं। तो अब मैंने ये चिकन ले लिया है। चिकन टोटली बोनलेस है, ये क्वांटिटी में 250 ग्राम चिकन है और देखिए ऐसे छोटे-छोटे पीसेस आपको कट कर लेने हैं चिकन के। अब इसमें आपको कुछ नहीं डालना है, सोया सॉस डालना है आधा चम्मच और आधा चम्मच से भी थोड़ा सा कम आपको विनेगर डाल देना है और नमक अभी आपको इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। इसे हम अब मिला लेंगे और जैसा कि मैंने कहा कि नमक बिल्कुल भी नहीं डालना है वरना ये पानी छोड़ देगा। तो अब ये हो चुका है, कोई रेस्ट वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है। एक पैन मैंने ले लिया है, पैन में हम लगभग दो टेबलस्पून ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें एक मीडियम साइज का प्याज चॉप किया हुआ डाल देना है आपको इसमें और एक चौथाई चम्मच आपको डाल देना है अदरक और लहसुन का पेस्ट। घर में जो चम्मच रहती है ना उसी से आपको मेजरमेंट लेना है, बड़े साइज की एक चम्मच नहीं होती उसी से। प्याज और लहसुन को आपको 20 से 25 सेकंड तक भूनना है, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये होममेड सेजवान चटनी है, अगर आपको इसकी भी रेसिपी चाहिए तो मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर दूंगा आप लोगों को। और ये पूरे मैं 20 दिन से यूज़ कर रहा हूँ। तो चार बड़े चम्मच मैंने ये सेजवान चटनी डाल दी है, बस आपको इसे मिला लेना है, कोई पकाने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसमें हम ये चिकन के जो पीसेस हैं वो ऐड कर देंगे सारे।
और चिकन के पीसेस ऐड करने के बाद आपको इसे थोड़ा सा मिला लेना है ताकि सेजवान चटनी और चिकन एक दूसरे में लिपट जाएं। नमक का यूज़ आपको कम ही करना है क्योंकि सेजवान चटनी में ऑलरेडी नमक है। तो नमक डालने के बाद भी हम थोड़ा सा इसे और मिला लेंगे। और एक ज़रूरी बात कि आपको इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। जब हम इसे ढकेंगे तो चिकन में से जूस निकलेगा, उसी से ये पक जाएगी। तो ढक के आपको 10 मिनट पकाना है, बीच-बीच में आपको ढक्कन हटा के करछी चलानी है। तो 10 मिनट के बाद हम मैंने ढक्कन हटाया है और हमारा जो चिकन है वो पक चुका है। और आपको ये भी देखना है कि इसमें ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, पानी पूरी तरह से सूख जाना चाहिए, जो चिकन का पानी निकलेगा ना वो। और याद रहे ये ड्राई ही होना चाहिए, अगर ड्राई नहीं है, थोड़ा बहुत पानी है तो आप ढक्कन हटा के थोड़ी देर पका लीजिए। अभी हमारा चिकन पक चुका है, हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। और हमने जो आटे को रेस्ट दिया था उसकी भी अवधि पूरी हो चुकी है, तो अब हम निकालेंगे। आप थोड़ा सा हाथों में अगर ये चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा ऑयल लगा के ही इसका मतलब आटे को मतलब हैंडल करें। तो जैसा कि मैंने देखिए ऑयल लगा लिया हाथों में। अब मैं हाँ देखिए कितनी मतलब लचक है इसमें। जितनी ज़्यादा लचक होगी उतना ही आपका रोल सॉफ्ट और आ, मतलब अच्छा बनेगा। Street Food में आपने देखा होगा कितनी मतलब वो लोग लोई लेते हैं और एक एक बार में ही बेल देते हैं, तो वैसा ही मैंने फील देने की पूरी कोशिश की है, तो वैसी ही लचक है इसमें। तो मैंने एक पराठे के साइज़ की लोई ले ली है, बाउल साइड में कर दिया है। और एक बात बोल दूं कि आपको इसे बेलने के लिए सूखे आटे का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अब इसे बेलूँगा। नॉर्मली आपको जैसे आप पराठा बेलते हैं, बट ये थोड़ी बड़ी साइज़ की मैं बेल रहा हूँ। और याद रहे इसमें लचक है तो ये गोल बेलने में थोड़ी परेशानी होगी, तो आप हाथों की मदद से इसे गोल शेप देने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। और इसे पतला, जैसे रोटी रहता है ना, जितना रोटी पतला रहता है उतना ही पतला आपको इसे बेलना है। तो हमारा जो पराठा है वो तैयार हो चुका है। अब बढ़ते हैं तवे के तरफ। बढ़ जा भाई, <laughs> हाथ में लेके क्या करता रहेगा। तो ये लीजिए तवा जो है वो शेक होके आ चुका है। अब हम तवे पे डाल देंगे और हाथों से थोड़ा इसे सेट कर लीजिएगा। जैसा कि मैंने कहा इसमें बहुत लचक है तो ये थोड़ी बहुत टेढ़ी मेढ़ी हो ही जाएगी। मीडियम फ्लेम पे हम एक तरफ से इसे 20 सेकंड पकाएंगे, फिर इसे हमें पलट देना है और फिर इसे आपको प्रेस कर करके इसे सेकना है और फिर से आपको इसे पलट देना है। अब हम इसके ऊपर ऑयल, बटर, घी, आपकी जो श्रद्धा है, जो मर्जी है, आप इसके ऊपर अप्लाई कीजिए। मैंने इसके ऊपर ऑयल अप्लाई किया है और ऑयल इसके ऊपर अप्लाई करने के बाद मैं इसे फ्लिप कर दूंगा और फिर से दूसरी साइड भी आपको ऑयल अप्लाई करना है।
और अब हम इस पे अच्छा सा जो गोल्डन धब्बे रहते हैं ना, वैसा आने तक इस पराठे को सेकेंगे। वो जो धब्बे रहते हैं ना, वो देखने में बहुत, ये देखिए ऐसे धब्बे जो रहते हैं ना, वो देखने में सच में मज़ा आ जाता है। ऐसा लगता है कि सच में कोई Street Food बन रहा है। पराठा तैयार है। पराठे को आपको ढक के रखना है, तभी ये नरम रहेगी, वरना जब हम इसे रोल करेंगे तब इसमें क्रैक आ जाएंगे। ठीक है, तो देखिए हमारा पराठा भी थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब सबसे पहले हम इसके ऊपर, अ, मेयोनी अप्लाई करेंगे। अ, ये इसमें कोई फ्लेवर नहीं है, अ, कोई लहसुन गार्लिक वाली, अ, मेयोनी नहीं है, सिंपल सी मेयोनी है। ये इसके ऊपर लगा देनी है। टोमेटो केचप इसके ऊपर लगा देना है। अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं केचप खाना तो आप ज़्यादा अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसके ऊपर हम डाल देंगे ये हमारी सेजवान चटनी। जैसा कि मैंने बोला कि ये होममेड सेजवान चटनी है, उसका कलर भी ओरिजिनली है, मैंने कोई फूड कलर नहीं, अ, लगाया सेजवान चटनी में। अब इसके ऊपर हमने जो चिकन बनाया है वो हम अब, अ, डाल देंगे। जितना हो सके आपसे संभल सके रोल, उतना आप इसके ऊपर चिकन डाल दीजिए। ये थोड़े पत्ता गोभी के लच्छे हैं, थोड़े प्याज के लच्छे हम इसके ऊपर डाल देंगे। अगर आपकी कोई फेवरेट गाजर, मूली, घुइयाँ, लहसुन, जो कोई भी फेवरेट हो आप इसके ऊपर, आ, डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मेरे पास लॉकडाउन में जितना था मैंने डाल दिया है। अब हम इसे रोल कर लेंगे। कई लोगों को दिक्कत आती है जब आप रोल करते हैं तब क्रैक्स आ जाते हैं, तो प्रॉब्लम यही है कि जब आप पराठा बनाते हैं तब आपको उसे खुला छोड़ देते हैं, उसे आपको ढक के रखना है। ठीक है, इसके ऊपर मैं कोई एक पिन सी डाल दूंगा, आप चाहें तो पेपर से भी लपेट सकते हैं। और हमारा ऑलमोस्ट जो रोल है Street Food वाला chicken schezwan roll बनके तैयार हो चुका है। और देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है। इतनी सारी मेहनत की है मैंने, तो इसका फल आपको देना चाहिए मुझे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर देना। मेरे मामा की शादी में ज़रूर से ज़रूर आना, वैसा ही आप <laughs> बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के नए रेसिपी के साथ। तब तक घर का बनाइए और घर का ही खाइए।